तो नमस्कार आपका सौगत दा साइंस अप में आप लोग देख रहे हैं साइंस की स्पेशल सीरीज यह सीरीज 44 है अब तक सीरीज 43 कंप्लीट हो चुकी यह इंपोर्टेंट है पीच्टी, टीच्टी, सुपर्टेट, किसी भी स्टेट का रेलवे गुरूप डी, एंटीपीस इविन जितने भी एकजांट्स होते हैं जिसमें साइंस आती है यह सीरीज सभी के लिए इंपोर्टेंट है आए दोस्तों स्टार्ट करते हैं 1101 नंबर कोश्चन से अर्थाद 1101 से वे पादब जो केवल प्रकाश में भली भात बढ़ते हैं क्या कहलाते हैं ऐसे पहुदे प्रकास की उपस्तिती में ही व्रद्धी करते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं तो इसका करक्ट आंसर हो जाएगा आतप उद्विद क्या कहते हैं सी नंबर इसका करक्ट आंसर हो जाएगा आतप उद्विद या आतप उद्विद इसको कहते हैं जो और देखिए व्रद्ध प्रकास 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 प्रका करते हैं अर्थात यह जीवन दाइनी गैस भी इसको कहा जाता है ऑक्सीजन वातावन में 21% प्रिजेंट होती है और नाइटरेजन 78% देखे इसका इस कोशिन के आंसर का डिस्क्रिप्शन आतप उद्भित यह एक पौधो का समू है जो की सूर की उपस्तिती में प्रकास संसल को इंग्लिस में photosynthesis कहते हैं अब देखें कोशियन नंबर 1102 और उस्यदियों और उनके कार का अध्यन क्या कहलाता है जो और उस्यदी होती है उनके उनका जो कार होता कार प्राली होती है और उनकी इस्टडी या उनका अध्यन क्या कहलाता है तो इसका correct answer हो जाएगा और श् इसको और उस्यदी निर्मार विग्यान इसको कहते है और उस्यदियों कार्यों का अध्यन कहा जाता और उस्यदी निर्मार विग्यान में अब जीवाश्म विग्यान की बात करें मरे जीवों के बारे में अध्यन करना अब देखो दोस्तों बात हो रही जीवों की तो की परिवासा जो है इसके अंतरगत पेड़ पौदे और जानवर सभी आते हैं बहुत कोई बड़ा पेड़ो विशाल पेड़ो किसी कारण आंदी तूफान या सुनामी में नीचे दब जाए हजारों साल दवा रहें फिर उसके बाद कोई साइंटिस्ट उस पे इस्टडी करे तो इसी को क्या कहेंगे जीवासम विज्ञान कहेंगे या बहुत बड़ा कोई हाती या बहुत बड़ा जानवर मर के नीचे दवा रहें हजारों साल प्रोसेश चलता रहेगा तो क्या होगा विविन प्रिकार की गैसे बन जाएंगी कोईला बन जाएगा विविन प्रिकार जब भी जीवा सुनकी बात की जाए तो mindset clear होना चाहिए कि मरे हुए ही जीवों की चर्चा हो रही है दोस्तो अब next हमारा question है ग्यारा सो तीन देखी ये क्या है निमलिकित में से कौन सा एक इस्तानी सम्वेदना हारी भी है और उत्तेजिक भी है तो इसका जो करक्टर अंसर हो जाएगा हीरोई हीरोईन इसका कई प्रकार के निवारक के दवा की रूप में भी उप्योग की जाता है ये एक उत्तेजिक भी है हीरोईन क्या है आपने अब तक पढ़ा होगा हीरोईन एक मादक पधार्त होता है से चरस्त गांजा अफीम होता इसी तरीके की इरोईन की होती है बट क्या है यह दर्द निवारक दवा की रूप में भी कार करती है और जब इसका जनरली लोग उपयोग करने लगते हैं अपने शौक के लिए तो यह उत्तेजक का भी कार करता है और इसे मादक पदार्थ की स् होता है कि सम्वेदन हारी भी है और उत्तेजक भी होता है अब कोश्य ने 1104 पोश्वा जिसको फ्लोयम दूसरा नाम है पोश्वा तो यह क्या है यह बास्ट है क्या होता है जो फ्लोयम होता है यह एक बास्ट है अब आप समझो फ्लोयम होता क्या है जब पेर पौदे प्रक संसलेशल के दौरान अपने भोजन का निर्मार करते उस भोजन को पेड़ पौदों की विविन साकाओं तक पहुचाने का कार फ्लोयम करता या पोश्वाहर करता है अब बात होती है यह हो गया फ्लोयम अब जाइलम क्या काम करता है जाइलम भून के नीचे से खनिश लवड और जल को क्या करता है उपर लाता है जिससे पेड़ पौदे को जल और खनिश लवड परयापत मातरा में मिलते हैं अब कोश्चन नमबर देखें ग्यारा सो पाँच सामान ब्रेड जिसे रोटी भी के देखें हूं टुटकम एस्टाइवम है तो यह क्या है यह सट गुलित रोग है क्या है यह एक प्रकार का दोस्तो रोग होता है सट गुलित का मतलब होता है छह से मल्टिप्लाई करना इसको अमदुख 6N भी लिख सकते हैं देखें जैसा कि इस कोश्चन के आंसर में कि डिस्क्रप्शन में आप देख पा रहे हूं शट गुलित होता है इसमें गुल्ट सूत्र 6 गुलित होता है अर्थात 6 गुला हो जाता है और इसे हम क्या लिख सकते हैं 6N इसको लिख सकते हैं अब देखें कोश्चन नमबर 1006 जीव विज्ञान की वे शाका कौन सी है जो विलुप्त जीवों से संबंदित हैं विलुप्त जीव जो जीव धीरे धीरे गायब हो गया है अब सिर्फ उनकी चर्चा है और कहीं भी वो हमें देखने को नहीं मिलते हैं वो विलुप्त से संबंदित है तो वह होती है परागारू विज्ञान क्या होती परागारू विज्ञान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नमबर अब देखेंगे 1007 क्या देखें ग्यारा सो साथ 1107 अर्था ग्यारा सो साथ आउशद में पीला नाशिक के रूप में प्रियुक्त होने व आउशद पीला नासक के रूप में प्रियुक्त होने वाला मिस्रल कौन सा एस्प्रिंड ये एक परकार की मेटिशे होती है अब देखें कोश्य नमबर ग्यारा सो आठ देखें आप लोग साइकस त्रकों में पाए जाने वाले संचरल उतक का आरोपित कार क्या हो सकता है त तो इसका करक्टर आंसर हो जाएका डी नमबर परकास तर्सलेशन मैंने आपको बताया था परकास तर्सलेशन के रिया क्या होती है यह हरे पेड़ पाधे में होती और सूर परकास इसके लिए दोस्तों कंपल सरी है आईए अब नेक्ट कोशन देखते हैं बबूल विरक्ष को यह कहा जाता है अथा चो बबूल विरक्ष होता उसको क्या कहा जाता है इसको कहा जाता है अलवी जिया लेवेक क्या कहते हैं अलवी जिया लेवेक को बबूल का यह जैविक नाम होता है यह जिलोशकल नेम जिलोशकल नेम इसको कह सकते हैं यह साइंटिफिक नेम कहते ह होता है इसमें भी दो वाराइटी पाई जाती देशी और विदेशी और देशी बबूल होता है एक विदेशी बबूल होता है और इन में दोनों की पैचान आप लोग खुद कर सकते हैं अब कोश्यन देखेंगे ग्यारा सो दस निम लिखित में से कौन सा हरित दूशा वास की गुडवत्ता का एक घटक नहीं है तो इसका जो करक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बी नंबर छट पर सौर पैनलों का संसाथ है और सौर पैनल करते क्या है जो सौर प्रकास मिलता है उन सौर पैनल को वो परवर्तित करते हैं विभिन प्रकार की उर्चा में और वह विभिन प्रकार की उर्चा का उप्योग हम लोग अपने सुविधा अनुसार उप्योग करते है तो इसका करक्ट आंसर क्या हो जाएगा अभी नमबर सौर पैनल प्रदूशिक रहित हैं इस कारण क्या है यह हरित दूसा वास नहीं होते हैं अर्थात इनके घटक नहीं होते जो सौर पैनल होते सौर प्रिकास होता वह किसी भी प्रकार का कोई भी प्रदूशिक उत्पन नहीं करता ऐसे आप जर्मली लाइट देख में कोईलेस की जा रही है तो कोलेस ऐसे के जब बनाया जाएगा लाइट को तो क्या होगा विबिन प्रकार प्रदूर्शन हों क्वेश्चिन नमर्य है 1111 देखिए आप लोग में क्या हैं चार बार एक है देखिए इसको ऐसी महिला जो दूसरों के लिए बच्चा पैदा करने जो अपना गरवास एक राय पर देती क्या कहलाती है इसे सेरोगेट मतर कहते हैं क्या कहते हैं इसको serogate mother कहते हैं अब आप लोग यह समझो serogate mother होता क्या है आपने इस time की मैं बात कर रहा हूं 2022 की बहुत सारे आपने cases सुने होंगे especially celebrity के साथ female के साथ कि उनको बच्चा होता है बर वो बच्चा उन्होंने खुद जन्म नहीं दिया होता है मुं क्या के जाता है इंका ovum और सीमेन जिसको सुक्राणु कहते हैं इंका utilization fertilizer के फिर किसी महिला की남 के रेंट में पर लेकर बच्चेव को कोद्न तक उसके Bachelor's फिर कोक में रखा जाता है फिर जिसHN kalian और पर उसकी बच्चा जन्म लेता है बट जो DNA होते हैं वो मैंच करते हैं ज जिस मदर के वहाँ पर वो अंडस या ओवम गभाणती है। तो ये आप शेरो बेपट आपने सुनाओगा, टिश्ट्य में बेबी के बारे अम सुनाओगा, तो टिश्ट्य में बेबी सेम होता है और सेरो बेप भी सेम होता है। जो मदर, जो महिला अपनी को किराय पर देती है, उसको सेरोगेट मदर कहते हैं, जो बच्चा उससे होता है, उसे टेस्ट बेबी भी कहते हैं, तो अब आप लोग दूस्तों समझ गया होंगे, अब देखें कुश्चिन नंबर 1112, कौन सा, 1112, जीवाडू भोजी किसके द्व खोजा गया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, C नंबर पॉल एहरलिच, क्या बोलते हैं इसको, पॉल एहरलिच, इनका नाम है, ये एक साइंटिस्ट है, इन्होंने जीवाडू भोजी को खोजा था, अब देखें कुश्चिन नंबर 1113, देखें इसमें क्या दिया गया है, जीन युगमों में नहीं पाय जाते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, C नंबर युगमकों में, किसमें युगमकों में, देखें, युगमक निर्मार के दोरान अर्थ सूत्री कोश्का भी वाजन होता है, जिसके कारण प्रतेग जीव एक दूसरे से अलग हो उतक जन, जिसके बहार तुचा बनती है, वह क्या है, कुश्य नंबर है अपना, यही वाला, इसका करेक्ट आंसर ये नंबर हो जाएगा, तुचा जन, उतक जन, जिसके कारण बहार तुचा का या बाहरी तुचा का निर्मार होता है, उसे क्या कहा जाता है, वह तुचा ज जन का समू होता है सहर जन्तु में बाहरी तुचा होती है जिसको इंग्लिश में इसकिन भी कहते हैं तो तुचा जन वे समू है जिसके उतक जन द्वारा बहा जन बनता है आप देखें कोश्यन नमबर हम लोग रक्त समू की खोच किसके द्वारा की गए थी तो रक्त समू की बात हो रही है रक्त समू को इंग्लिश में क्या कहते हैं ब्लड गुरुप कहते हैं और कितने ब्लड गुरुप होते हैं ए बी ए बी और ओ चार प्रकार के दोस्तों ब्लड गुरुप होते हैं और इसकी खोच क इसने की थी लेंड इस्टीनर और कब की थी उन्नीस सो में इन्हों ने खोज की थी अब जब आप ये पढ़ रहा है तो आप ये भी चीज जान लें जो रक्त पर संचरन है जिसको इंग्लिश में ब्लड सर्कुलेशन कहते हैं उसकी कोज विलियम हार्वे ने की थी किस ने की विलियम हार्वे ने 1628 में रक्त पर संचरन की खोज की थी और लेंड इस्टीनर ने रक्त समू की खोज 1900 में की थी दोस्तों बात की जाए जो रक्त है वह रेट किसकी वज़े से होता हीमोगलोविन की वज़े से होता है रक्त में क्या-क्या पाय जाता है आर्बीसी भी पाय जाती है आर्बीसी मतलब रेड ब्लट कार्पसल्स लाल रूधिर करका है उनका जीवन काल लगबक 120 दिन होता डव्ली शी व्वाइट बलड सेल्स यह स्वेथ रूधिर करका है यह प्रतृधक श्मता का निर्मार करती है अब आप समझें प्रत्रोधक श्मता क्या होती जब आप पर कोई वेक्ति अटाइक करता तो आप अपने बचाओं के लिए अपने हाथ पर हाथों को क्या करते हैं आगे कर देते हैं तो इसी तरीके जब भी कोई डिजीज आपकी बॉडी के अंदर पिंट्री करती है तो वाइट ब्लड कार्पस अर्थाद स्वेत रु मतलब के आकार की दो आर कोश्ववें किसम ने होती है? तो इसका करक्टर अंसर हो जाएगा फ़ला कोश न देखलेए इसका करक्टर अंसर हो जाएगा दू भीच पातपों में और एक बीच पातपों में अब दो बीच पात्पो और एक बीच अब इसी जगे होता कि दो बीच पत्री या दो बीच एक बीच पत्री तो दो बीच के अंतरगत का मतलब ऐसे बीच जिनको हम आराम से दो भागों में डिवाइट कर सकें या विवाजित कर सकें वो दो बीच पात्पो या दो बीच पत् से यह दो भागों में डिबाइड हो जैसे चला अब एक बीच की देखिए तो एक बीच में क्या होता है ऐसे बीच जिनको हम प्राकृतिक रूप से अलग ना पाते हो उनके वीजों को जैसे आप गहूं देख सकते हैं गहूं को आगे का हिस्सा तो लगता है गहूं के बीच क गहूं ले सकते हैं दो भीच में देख रहा है तो आप चना देख सकते हैं एक बीच को मोनोकोट और दो भीच को डाइकोट कहते हैं देखिए इसके जो आंसर करक्ट आंसर है वो सी उप्योक्त दोनों क्या है उप्योक्त दोनों रहर एक बीच पत्ति और दो भीच पत्ति दोनों में पाया जाता और रहर को नियंतरित करने के लिए कोश्का पाया जाती उसे रक्षी कोश्का कहते हैं जिसका आकार व्रक के आकार का होता है व्रक अर्थात जिसको इंगलिश में कड़नी कहते हैं और यह मनुस्ष में संख्या में दो और जोडी में एक पाया जाती है इसका कार क्या होता इवरक का, फिल्ट्रेशन का कार होता है, अब देखें कोश्य नमर 1117, डमले कार द्वार कोश्काएं किसमे होती हैं, तो इस डमले कार जो होती हैं, वह होती हैं मूंग फली में, किसमे होती हैं मूंग फली में, अब आप समझें मूंग फली में बहुत आदिक मात्रह में प्रोटीन पाय जाती है और प्रोटीन का कार क्या होता हमारी शरीर में यह हमारे शरीर को क्या myself gain या शरीर की class मेंटेनिंग बडी मेंटेनिंग के लिए प्रोटीन बहुत इंपोर्टेंट होता अर्थात नई कोश्काओं के निर्मार के लिए प्रोटीन अती महत्पूर होता है आप देखेंगे नेच्ट कोश्चन अन्ता परासरा पर देखें इसका डिस्क्रिप्शन जब जल रक्षी कोश्का में प्रिवेस करता है तो प्रेशर में व्रद्धी होने के कारण रंद्र खुल जाता है थापने अन्ता परासरा तो इसमें आंसर क्या हो जाएक बी नंबर करक्ट से अन्ता परासरा अब देखें question number हम लोग एक हजार उन्नीस देखे एक हजार उन्नीस ग्यारा सो उन्नीस सोरी ग्यारा सुन्नीस है कौन सी gas पादब गिराइब प्रभाव जिसको इंग्लिश में greenhouse effect कहते हैं के लिए मुक रूप से उत्तरदाई तो एक ही gas है CO2 क्या CO2 जो CO2 है या अगर आपसे पूछा जए ठोस रूप में कब संचित होती तो या बर्फ की रूप में संचित होती है तो यह CO2 है यह greenhouse effect के लिए मुक रूप से important या उत्तरदाई responsible gas होती है greenhouse में CO2 जिसको कारवंडा एक्साइट कहते हैं का उप्योग होता है जो इसे सूर की क्रोणों में प्राप्त होता है और इसे धुर्वी खिती के नाम से जाना जाता है ठंडे प्रदेशों में इसका उप्योग होता है जलवास जलको 100 celsius पर उबालने से भाप में परवर्थित होता उसे जलवास का आ जाता जब पानी 0 celsius पर जम जाता तो इसे उसका फ्रिजिंग पॉइंट कहा जाता है अब देखें question number 1120 पौदे की विशिष्ट रूप में विकास को प्रभावित करने वाले इस्तितियों का नाम बताई है तो यहाँ पर दोस्तों करने वाली है तो वह कौन सी है तो इसका correct answer हो जाएगा पर्यावरण या इस्तिति जो आस पास की वातावरण की इस्तितियों होती है वही पौदे की विशिष्ट रूप में विकास को प्रभावित करने वाले इस्तितियों होती जैसे आब मरुस्तल के किसी पौदे को देख ले तो क्या वे 10 मीटर 20 मीटर क्या उचाई वाला हो सकता है मुश्किल है क्योंकि व्रेद वाले एरिया में जीरोफाइट्स टाइप के प्लांट्स पाय जाते जीरोफाइट्स का मतलब होता है जिन में जो पत्तियां हुए काटे की रूप में सुरक्षित होती जैसे कैक्टस नाक फनी पौधाय यह जाता है तो पौधे का कोई भी कास हो रहा तो उसकी कौन से इस्थितियां रिंस्पांसबिल हो फोई होंगी पर्या वरन अब जैसे विश्वत रेखा के पास जो जंगल होते हैं उनकी विश्वता होती है कि उन में बहुत सारी प्रजातियां पाई जाते या एक सब्द कहें कि उनमें जैब विवित्ता पाई जाती जैब विवित्ता को इंग्लिश में बायो डाइवर्सिटी कहते हैं तो इस कोश्चन के आंसर का कोश्चन का आंसर है सी नमबर परयावरनी इस्तितियां अब देखेंगे 1121 देखें अगना से कौन सा रस निस्तरत क निकालता है तो इसका करक्ट आंसर हो जाएगा इंसुलीन और पाचक कौन सा इंसुलीन और पाचक रस यह रिलीज करता है अब देखो 1122 जब चुई-मूई के पधे को क्या करते हैं टच करते हैं कि पत्तियों छूते तो पत्तियां बंद हो जाती इस गती को क्या कहते हैं तो इसको रसायन अनकम्पी गती कहते हैं, क्या कहते हैं, रसायन अनकम्पी गती कहते हैं, और जब हम छुई मुई के ओ, इंगलिश में क्या कहते हैं, टस्मी नॉट प्लांट, क्या कहते हैं, एक ऐसा भी प्लांट होता है, जो बंद करके, क्यूडो का क्या है, क्यूडो के श तो वह क्यों सिकुड जाता है तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं रसायन अनकम्पी गती कहते हैं अब देखें कोश्चन नमबर हम लोग क्या कोश्चन नमबर देखें एक हजार तेज़ उतक समवर्धन की अउधारना किसकी थी तो इसका कररक्ट आणसर हो जाएगा हाफ मीटर जो हाफ मीटर एक सायंटिस्ट थे उनी की इनको हाफ मीटर नहीं हाफ मिस्टर भी कहते हो कहीं कहीं पर आप इनको हाफ मीटर लिखा हुआ भी देखेंगे बट आपका जो point of view है वह clear रहना चाहिए कि इसका जो correct answer होगा हाप mister ही होता है इन्होंने उतक समवर्धन की जो concept था उसको ही इन्होंने present किया था अब देखें question number 1024 देखें चोच किस से बनती है तो किस से बनती है यह दातों से बनती है चोच पाई किस में जाती पकषियों में पाई जाती है अब देखें question number 1125 पिन्न ये करणपाली एवम बहासर्वन नली तो यह दोस्तों बात हो रही है किसकी ये कानों की विशेष्टे कानों के बारे में बताया जा रहा है तो ये किस में पाई जाती है तो ये इस्तन पाई में पाई जाती है इसका correct answer सी हो जाए इस्तन पाई के अंतरकतो वह जन्तू आते हैं जो बच्चों को दुखत उत्पाधन कराते हैं अर्था दूद पलाते हैं और बच्चों को जन्द भी देते हैं वह सारे के सारे इस्तन पाई या इस्तन धारी जीव की कैटागरी में आते हैं और उनमें पिन्ना या कण पाली ये बासरोणी नली पाई जाती है जैसा कि आपने कान का कही न कहीं चित्र देखा होगा दोस्तो तो उसी की बात हो रही और मनुस भी इस्तन धारी या इस्तन पाई जन्दू के अंतरगत ही आता है दोस्तो ये सीरीज यहीं पर कंप्लीट होती है उम्मीद हैं सीरीज आपको बहत पसंद आयोगी इसी तरीके की जवर्चस सीरीज आपको कांटीनू मिलती रहेगी आपको करना क्या है इस सीरीज को अधिक सेदिक लाइक करना शेर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को क्या करना दोस्तो अधिक सेदिक सब्सक्राइब करो और सेर करो ताकि मैं आपको टाइम से लगातार सीरीज अबलेवल करवाता रहो दोस्तो जै हिन जै भारत